सादक मित्रों आज हम जानेंगे कि मनुष्य जर्म कितना दुरलब है और मनुष्य जर्म में भी यहां अंतर मुखी होकर स्वावलोकन की जो विध्यां मिली है जिसमें हम नहीं केवल काया का स्कैनिंग करते हैं या काया को बीन्द बीन्द कर जानते हैं, वेदनाओं से जानते हैं, बलकि उसी के साथ साथ मन का ओप्रेशन भी होनी लगता है, मन को भी हम पूरी तरह से स्वयम को जानने लग जाते हैं. तो यहां चार उधारन जो तापसों के, रुशियों के, योगियों के भगवान बुद्ध के जीवन में आते हैं, वे हम देखेंगे कि वे क्या कहते हैं. पहले तापस है रुशिकाल देवन, बहुत विख्यात प्रतिष्टिक ब्राम्बन थे ये, शाक्य तदा कोलिय राजगरवनों के धर्मगुरू भी थे, उन्होंने आठो ध्यान साद लिये थे, जो आठो ध्यान साद लेता है न मित्रों, उसे सिद्यां भी औश्य प्राप्त हो जाती है, अनायास प्राप्त हो जाती है, एक बार ये देव लोग से संपर्क कर रहे थे, उन्होंने देखा कि वहाँ बड़ी खुशिया मनाई जा रही है, मनुष्य लोग में बोधी सत्म का जन्म हुआ है, ये देवोंने जाना, जिनोंने अपनी सारी पुन्य पार्मित और धर्म चक्र का प्रवर्तन करेंगे, जिससे सकल मनोजाती का कल्यान होगा, काल देवल की यह जानकर विशेश प्रसंता हुई कि यह बोधी सत्व, उनके यजमान, महराजा, शुद्धोधन के घर, महराणी, महमाया की कोक से जन्मे है, काल देवल, जिने असित देवल भी कहा जाता है, और कान्ना देवल भी कहा जाता है, वहां तक काल हिमाले से राजबोन पहुचे, वहां उन्होंने नवजात्शिश को देखा, जिसके सुन्दर दिव्वे शरीर पर महापुरुशों के लक्षन, चिन्न थे, जो चक्रवती सम्राट या सम्यक संबुद्ध के श स्वय मृत हो चुके होगे, भगवान बुद्ध की धर्म शिक्षा से वंचित रह जाएंगे, अर्थ यही होता है मित्रों, आंथो ध्यानों में पूर्ण पारंगत होकर भी, आप पूरी तरह से, जन्म मृत्यों के बंधनों से, दुखों से, विकारों से मुक्त नहीं हो सक जब तक आप विपशना, ध्यान, साधना का अभ्यास नहीं करते, फिर हम जानेंगे अलार कलाम और उद्ध कराम पुत्र, इन दोनों पूर्ववरती भगवान, हमारे बोधी सत्व के जो गुरू रह चुके हैं, उनके विशे में जानेंगे, जब भगवान ने धंब सिखा जाने के लिए शास्ता की भूमी का निभाने का निर्ना किया, तो मन में उनके प्रशन उठा कि सर्व प्रतम किसे धर्म सिखाऊं, तक काल मन में अपने पूर्व आचारियों के प्रति उनकी मेतरी करुना जागी, और उनोंने सोचा कि अलार कलार का नाम पहले उबरा, परन तु बोधी चित्त से जाना के पिछली रात ही उनका भी देहांत हो चुका है, विचारनी है मित्रों के भगवान बुद्ध अपने पूर्य आचारियों का धर्म सिखाने योग्य समझते हुए भी, उनके प्रति कुतग्यता का भाव रखते हुए भी, उने धर्म क्यों नही सिखा पाए, देवान देहांत हुआ, तो उनका पुनर जन्म भी हुआ होगा, क्योंकि वे भाव मुक्त तो नहीं हुए थे, उनके पास भाव मुक्ती की विद्या ही नहीं थी, यहीं विद्या तो भगवान उने सिखाना चाहते थे, वे दोनों क्रमशा, सात्वी और ज्यान समापतियों के धनी थे, अधा उनका जन्म निश्चित रूप से अरूप ब्रह्म लोक में हुआ होगा, जिन भगवान बुद्ध की पहुँच लोकोत्तर, निर्वान वस्ता तक थी, वे भवाग्र परस्थित अरूप ब्रह्म लोक में तो जाही सकते थे, अरूप शब्दों में नामसकंद अर्था चितसकंद ही रहता है, रूप काया पर स्थित रहने वाली आख, कान, नाख, जीब और तवचा के पांचों इंद्रिया नहीं होती, केवल मनों इंद्रिये ही होती है, अधा भगवान वहां जाए भी, तो उनकी धमवानी सुन सकने के है, तो धर्म सिखाया कैसे जाए, परंतु परचित ग्यान की विशिद्धी तो भगवान के पास भी थी, और उन दोनों के पास भी थी, अधा चित से चित की बात समझाई जा सकती थी, परंतु विमुक्ति के लिए विपशना साधना सीखनी होती है, जिसके लिए वेदनान पर्षना की अनिवारिया उशक्ता होती है, क्योंकि साधक पहले वेदना पच्चया तनहा की अनुभूति करे और उसके समुदय वेधर्मा सुभाव को संप्रज्ञान से जानी, तो ही वेदना निरोधा, तनहा निरोधा की मुक्त अवस्था का साक्षात कार कर सकता है, उन उन्हें मनो संपसज्जा वेदना की तो अनुभूति हो सकती थी, परंतु वेदना के परिज्ञान अर्था परिपूर्ण ज्यान के लिए काया संपसज्जा वेदना यानी नाम और रूप दोनों से सम्मंदित वेदनाओं की अनुभूति होनी अवश्यक होती थी, जो अधार चाहते हुए भगवान अपने दोनों पुर्व आचारियों के रून अदाएगी नहीं कर सकते थे। इस लोग के प्राणी भी भगवान की शिक्षा से पूनतहा वंचित रह गए इन्हें छोड़कर अन्य रूप ब्रह्म लोकों को अनेक ब्रह्माओं को उनकी शिक्षा का लाब मिला और मानो जाती को तो विशेश सुईदा है मानो जन्म ही ऐसा है कि जहां नाम और रूप दोन एक साथ उपलब्द है अब हम जानेंगे बाहिये दारू चिरिये की जिनोंने आठो ध्यान में पारंगत होते हुए भी जाना कि वे मुक्ति के नजदिक नहीं गए है तो उन्होंने ऐसे व्यक्ति की खोज की ऐसे साधक की ऐसे सिद्ध की ऐसे सम्यक संबुद्ध की खोज क उन दिनों के सुपारक पत्तन यानी सुपारक बंदरगाह आज की बंबई महानगरी के समीप मुंबई के समीप नला सुपारक गाउं में एक वयोब्रद सन्या सी रहता था वहां वलकल अर्था पेड की चाल का वस्तर पहनता था अथा उसका नाप दारू चिरिये पड़ ग यहां सुनकर उसके मन में अपूर्व धंब सम्वेग जागा वहां भगवान के दर्शन के लिए आतुर हो उठा और तत्काल श्रावस्तिर के लिए चल पड़ा शिग्र पहुंचने के आतुरता में वहां रास्ते में बहुत कम विश्राम कर पाया जब श्रावस्ति के जेत वहां विहार में पहुंचा तो पता चला कि भगवान विक्षाटन के लिए नगर की ओर गए है यह वहां तुरंत नगर की ओर चल दिया वहां नगर वित्थी में उसने भगवान को विक्षाचारी का करती देखा किसी ने उसको भगवान का परिचय नहीं कराया था पर उनक किये कैसी दिव्यक आया रही होंगी कैसा धर्म प्रकाश रहांगा भगवान का कि उसने उन्हें पैचा लिया और चौरस्ते पर ही रोक कर भगवान से कहा आप सम्यक संबुद शास्ता है करपया मुझे धंब सिकाए भगवान ने कहा यहां कहां मैं विक्षाटन करके आता हू बाद में हम मैं धंब सिकाओं उसने कहा नहीं भगवन यहीं उची तवसर है मैं भी हूँ आप भी है और मेरे में धंब सम्वेग है कितनी आतूरता न जाने इसके बाद मैं रहूं या न रहूं और भगवान ने देखा कि इसकी मृत्यू समीफ है तो उसे ततकाल धंब है देखने में देखना है सुनने में सुनना है चकने में चकना है वहीं बैठे बैठे इस बाहिय दादू चिरिये की समाधी लग गई वह आठो ध्यानों में डूबने लगा और विपश्याना का अभ्यास करने लगा देखने में देखना चकने में चकना सुनने में सुनना इस प्रकार वहां उसी में लीम हो गया और तुरंत अरहंत आवस्ता को प्राप्त हो गया और निर्वान आवस्ता को भी प्राप्त हो गया तो मित्रों यह मैंने कुछ परग्राफ्स तिपिटक में सम्यक संबुद्ध जो हमारे विपशना विशोधर्मिन्यास का प्रकाशन है और गुरुदेव ने जिसे लिखा है सत्यनाजी गोयंका ने उसमें से कुछ आउंश आपको सुनाएं अब हमारे गीता भी क्या कहती है ग इंद्रियार्थे ब्यस्तस्य प्रग्या प्रतिष्टिता इंद्रियार्थे ब्यस्तस्य प्रग्या प्रतिष्टिता याने के इंद्रियों को इंद्रियों के अर्थों में ही देखना चाहिए सिर्फ उससे कोई संग्या से उसका कोई मुल्यांकर नहीं करना चाहिए देखन में देखना, सुनने में सुनना, चक्ने में चक्ना, स्थितप रग्य होकर हमें हमारी वेदनाओं को देखना है, साधना में बेटकर और विपशना ध्यान करना है, यह अत्ती अनिवारिया है मित्रों, हम सांस को देखकर ही रूख जाते हैं, यह सांस ही देखते रह जाते हैं, गुरुदेव ने हर बार बहुत जोर देकर कहा है कि मित्रों कभी भी आप जब भी ध्यान को बैठे तुरंत विपशना करने लग जाए हमें छनभर भी गर ध्यान में हम एकागर हो सकते तो तुरंत हमें विपशना पर जाना चाहिए खनिक समाधी से हमें विपशना पर आ जा तो मित्रों जब भी आप बैठें, समय का सद उप्योग करें, गुरुदेवने बहुत बहुत जोर देकर कहा है, विपर्शना में उतर जाएं, अपने शरी की सम्वेदनाओं को तठसता पुर्वक, सजकता पुर्वक और दृष्टा भाव से देखें और अपना कल्यान सादे धन्यवाद